अगर आप chocolate लवर्स हैं और केक आपकी कमजोरी है तो ये रेसिपी है आपके लिए। आज की हमारी रेसिपी है eggless brownie. तो ब्राउनी का टेक्सचर देखिए, ऊपर से क्रैकर्स और अंदर से ये फजी है। तो ब्राउनी का ये टेक्सचर ना परफेक्ट माना जाता है। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो आप सभी की फेवरेट ब्राउनी की रेसिपी लेकर आई हूँ मैं, जो बन जाता है चुटकियों में। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। और एक बात, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ब्राउनी परफेक्ट बने तो वीडियो को बीच में छोड़कर मत जाइएगा, लास्ट तक देखिएगा। तो ब्राउनी में ना chocolate ज़्यादा जाता है, तो यहाँ मैंने लिया है 200 ग्राम डार्क कंपाउंड chocolate और इसे रफली चॉप्ड कर लिया है। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे हम butter. तो मैंने यहाँ येलो butter यूज़ किया है जिसमें नमक होता है। अगर आप बिना नमक वाला butter यूज़ कर रहे हैं तो एक पिंच या वन एट टी स्पून नमक ऐड कर दें। अब इसे हमें मेल्ट करना है। तो मेल्ट करने के लिए हमें डबल बॉयलर यूज़ करना है। आप माइक्रोवेव में भी 30 सेकंड के लिए मेल्ट कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सस्पेंड में पानी गर्म होने रख दिया है। पानी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसके ऊपर हम रख देंगे chocolate और butter वाले बॉल को, और गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसे मिक्स करना है। अगर आपको लगे कि पानी ठंडा हो गया है तो फिर आप गैस को ऑन कर दें, मगर धीमा कर दें, हाई फ्लेम नहीं करना है। और धीरे धीरे इसे मिक्स करेंगे। तो देखिए धीरे धीरे butter और chocolate जो है दोनों मेल्ट होने लगा है। तो इसकी स्मूथ सी कंसिस्टेंसी तैयार होने तक हमें इसे मेल्ट करना है। तो पूरी तरह से दोनों चीज़ मिल चुके हैं और इसका अच्छा सा टेक्सचर हो गया है। अगर आप इसे माइक्रोवेव में मेल्ट करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग में 15 सेकंड के लिए रखें, फिर बाहर निकाल कर मिक्स करें, फिर ज़रूरत हो तो वापस से इसे माइक्रोवेव में डालकर मेल्ट कर लें। तो देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और chocolate butter अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो इस मिश्रण को हम 4 से 5 मिनट तक थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ नॉर्मल चीनी यूज़ किया है, आप चाहें तो ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, मगर हमें पिसी हुई चीनी नहीं डालनी है, हमें साबुत चीनी डालनी है। और इसे बस मिक्स कर लेना है, घोलना नहीं है, बस अच्छी तरह से मिल जाए, सारी चीनी पर chocolate और butter की अच्छी सी कोटिंग हो जाए, इतना ही इसे मिक्स करें। तो इसमें मैं अंडा नहीं डाल रही हूँ, इसलिए इसमें ऐड करूँगी दही। तो हाफ़ कप मैं गाढ़ी दही डाल रही हूँ। अगर आप अंडा डालना चाहते हैं तो 2 अंडा डाल दें। इसी के साथ हम 1 teaspoon यानी छोटा चम्मच डालेंगे vanilla essence और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही की जगह पे आप बटर मिल्क भी डाल सकते हैं। तो क्या करें, हाफ कप दूध लें, उसमें 2 चम्मच विनेगर मिला दें। छोटे चम्मच से, अगर बड़ा चम्मच डाल रहे हैं तो 1 चम्मच डालें और मिक्स करके फिर उसे ऐड कर सकते हैं। तो ये तो हमारा chocolate का घोल हो गया तैयार। अब इसमें बाइंडिंग के लिए हमें ऐड करना है maida. तो मैंने छन्नी में रखा 1.5 कप maida और 3/4 कप chocolate powder. इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे 1 teaspoon baking powder और आधा छोटा चम्मच baking soda और इन सबको हमें छान लेना है। तो मैं डायरेक्ट chocolate में इसे छान रही हूँ, आप चाहें तो अलग छान करके भी मिक्स कर सकते हैं।
ये छन चुका है। छानने से क्या होता है, सभी कुछ आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है, इसलिए इसे छानी ज़रूर। हाँ, अब इसे हम मिक्स करेंगे। तो धीरे धीरे हौले हौले मिलाएं इसे, जल्दी नहीं है, सारा मिश्रण तो जल्दी ही तैयार हो गया ना। तो केक का जो मतलब ब्राउनी का जो बैटर होता है ना, वो गाढ़ा होता है, केक की तरह रनी नहीं होता है। तो देखिए बैटर का टेक्सचर हमें ऐसा रखना है, गाढ़ा। इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना रनी नहीं होती है और इसे ज़्यादा फेंटना भी नहीं है, बस मिक्स कर लेना है। तो इसे बेक करने के लिए मैंने नाइन इंटू नाइन इंच का केक मोल्ड लिया है और इसे बटर पेपर से लाइन कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम ब्राउनी के बैटर को। चूँकि ये गाढ़ा है इसलिए आपको इसे फैलाना पड़ेगा और बराबर से इसे स्प्रेड कर लें। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा डाल देंगे चॉप्ड अखरोट यानी वॉलनट, और इसी के साथ थोड़ा सा मैं चोको चिप्स डाल दे रही हूँ। आप चाहें तो केक के बैटर में भी इसे डाल सकते हैं या फिर इसके बिना भी बना सकते हैं, मगर ब्राउनी में वॉलनट का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब बारी है इसे बेक करने की। अगर आप कढ़ाई में बेक करना चाहते हैं तो कढ़ाई या कुकर जिसमें बेक करें उसमें पहले नमक डाल दें, स्टैंड रख दें, फिर इस केक मोल्ड को रख कर कवर कर दें। धीमी आंच पे 30 से 35 मिनट के लिए बेक करें। फिर चेक करें, अगर स्टिक क्लियर आ रहा है इसका मतलब हमारा केक तैयार है। अगर ओवन में बेक करना चाहते हैं तो कन्वेक्शन मोड में 180 डिग्री पर 30 मिनट्स के लिए बेक करें। और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब कट करें। अगर गरम गरम कट करेंगे ना तो फिर केक टूटने लगेगा। तो ये हमारी ब्राउनी तैयार है। आप इसे किस तरह से खाना चाहेंगे, ऐसे ही या फिर आइसक्रीम के साथ?